जोर तेरो इत्तो सहस मेरी आखों के सामने मांखन चुरायो काना कहीं जानके और सावितरी सत्ते तो ना क्या रही थी है ना ना मैख Inner जे मैंने ना चुरायो है वह आया था मुरक समस्ती है मुझे तेरे मुख पर लगा मांखन सारी काता कहा रही था आपको दूखा उर है मैख फिर मेरे मुकपर मांखन आवस्ते λगो है पर जे मैंने ला खायो वो आया था बसकर, सब पतो है मुझे सुबह से इद्रस्टी थी थे री इस माखन पे मै सत्ते कह रही हूं मैया मेरे विश्वास केजी वो आया था और उसी ने माखन कायो है वो आया था, वो आया था, रे कौन आया था कान्हा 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 अरे ये बेरिल ने थोड़ी दा है ये हमारी टूली के लिए हमारे सदस्य के लिए है काहे पुमानर मराच धन्यवाद वालन मराच अवश्य है घर छुड़के आयोंगो इसे अब आप ये दो और ये ये लो ये तो और दिमान वनर है बाल बराबर बज़ी के याद तो तनी कॉर्मी ने मुझा था तो बहुत कुटाय हो जाती आपको शीकरी ही कुछ करना होगा सुलक्षणा चाची इस्त्रियों की टोली बनाकर उस वैपारी को अपना वचन दिने निकल चुकी है मैंने कहा था ना सुरिया स्थोने से पहले आएंगे सब आएंगे क्या होगा है तुम सक को हाँ कोई भी कच्छु समझने को तयार ही ना है वहाँ वो सुलक्षणा सेश सभी के साथ उस वैपारी को वचन देने जा रही है और यहां तुम दोनों मेरे लल्ला पर गोकुल के राज कुमार पर माखन चोरी का आरोप लगा रही है नारायन ही जाने अब क्या होगा गोकुल किस्त्रियों का क्या हुआ प्रभू? किस सोच में डूब करे आप? कुछ कीजिए ना मुझे अच्छी तरह समारण है भया आपको मेरे हाथ की बनी खीर बहुत प्रिये लगती थी आशा है कि आपको इसका स्वाद अभी भी समारण होगा लो भया जीब भर के खाओ ऐसी मिठास तो ना गुड़ने सीखी है ना मधू को पता है अद्बुत अद्बुत देव की अद्बुत तेरी इस खीर के लिए तो पूरे विश्व से युद्ध कर सकता है कंस आप फिला वहन चिंता क्या विशकता नहीं है वहा मैंने कोई विश्व नहीं मिलाया वहाई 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 उत्तम अति उत्तम कैसे इतना प्रेम अपने इस दुष्ट भाई पर कैसे क्या हुआ देव की यह तू भैबीत तो नहीं हो गई कंस से यह इस असहाय वहाई चूहे की दशा देखकर तुझे यह अभास तो नहीं हो गया कि अब कंस से बचना असंभव है उस विश्णूबवतार का भी और उसके भगतों का भी जो असंभव को संभव और संभव को असंभव बना दे वही तो है नारायन की लीला भैया अरे तेवकी तेरा नारायन केवल कुछ असुरों की हत्या कर सकता है उस असुर का क्या बिगाडेगा? जो विकार बनकर उसी के भगतों को भीतर से जखड़ ले? जो भगत शी नारायन के भगती में जखड़े हुए हैं, उन्हें नारायन इतनी सरल्ता से किसी विकार में नहीं पढ़ने देंगे और ना ही उने निराश होने देंगे. कि मुदले कि दान? सुमती, सुना तुमने हाँ, कितना मनमुहक है जी काधा, कैसी धुन है ये, कहां जा रहे है ये सब? कि मुदले को परिए ये ऐदे, कहां मनम हाँ कि मुदले का उा लुक्त करेख यूह लूह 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 हम लोह हम आए heft टतनी आए पाल संसी ओूह ूह आए लू jewel वूह मू मू खीर तो केवल माध्यम था भाईया, सत्य तो ये है, कि मैं केवल आपको इतना बताने आए थी, कि श्री नारायन अपने भगतों को, किसी ना किसी तरह, सही मार्द अवश्य दिखाते हैं. किसी भी जाल में असने देते हैं, कभी नहीं, नारायन अने लोग तो क्या, किसी भी जाल में असने देते हैं, कैसी लगी बेडी मुल्डी की धुन? अच्छी थीरा, आनन आयो! सच्छी मिकाना, भहुत आनन दायो! मुर्ली बजाना, कहां से सीखा तुने? सच्छी, तन मन पूरी तरह प्रफुल्लित होगों, हैं चाच्छी? जैसे सब कुछ में गयो! तो फिर किस वस्टू के पीछे भागरों आप सब? सब तो हैं आपके पास? सुख, साग, सब्रिती, फड़ संतुष्टी क्योड़ा है? मेरा नन्ना सा काना इत्ती समझतारे के बात कर रहे हैं! अब जेस दन को पाने के लिए इतने आतुरतुरत, वो आज मिलेगा तो सही! पर कल गयगी तो हो जाए जाए जाए! और यदी किसीने बहुत प्रत्र करके धेर सारा धन ने कट्रित्री कर लिया, तो जीवन के बाद, वो उसे अपने साथ उड़े ही ले जाए! इस धर्थी पर जण लेने वाले सभी प्रानियों की सारी संवदा, यहां तक कि उनका तर्थ समय आने पर मिट्टी में मिल जाता है! आशेश, पती, आत्मा, वो तो बर्मात्मा के चट्नों में चली जाती है! मैया भी यह है, स्वेम पे नेर त्रण पाना पड़ेगो! यह सब मेरे बावर समझाते हैं! मैं तो सबच गयो, अब आप सबने सबच जाओ, ना तो… ना तो, जा काना? ना तो लोग का राक्षेश, जा कर लेगो! सब छटक लूंगा! मैं नेर सही का रहा बाबा? बात तो सही क्या रहो है, जे! बस अब यह उस मार्क पर चले, जो प्रभु ने इने दिखायो है, संतुष्टी का मार्क! तो तेरे कहने का आर्थ यह है, कि तेरा नारायन अपने भक्तों को मार्क दिखाएगा, और वो गोकुलवासी मेरे शडयंत्र से बच जाएंगे! लोब, तेरा नारायन चाहे कितने भी मार्क दिखाएगे! कि तु जब व्यक्ती के भीतर लोब बस जाए, उसे तो स्वयम भगवान भी नहीं बचा सकता! व्यापारी जी, सब वापस लोट कर आ रहे हैं! व्यापारी जी ये रूप क्यों नहीं रहे हैं? ये सीधी ही चली जा रहे हैं! सब जटक लूँगा! मैंने कहा था ना, मैं अपनी चाल अंत में चलूँगा! अरे शिकों से भरे मटके यहां क्या कर रहे हैं? लगता है, लक्षमी जी स्वयम आपके पास आना चाहती हैं! सब तो है आपके पास सुक, स्वाथ, समरिती पर संतुष्टी क्यों ना है? ऐसे मटकों में छुपा कर क्यों रखा है इन सिकों को? अरे पोटली में बांदिये, गोकुलवासियों को देना है के नहीं? जाओ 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 चलो चलो ये लो! अवसर का लाब उठाने को लोग ना कहते पर अवसर यदि हाथ आए और हम उसे गवा दे इसे मुर्कता अवस्य कहते हैं! गोकुलवासियों आपके साथ वैपार नहीं करेंगे! आप जा सकते हैं आथे! गोकुलवासियों मूर्क थोड़ी नहीं श्रीमान! ये लक्षमी घर पर आ रही है और वे थ्वार कवाक्ष पन करके घर में इदुबक्त के बैठ जाए और लक्षमी से कह दे कि आप नहीं आई है! ये अच्छी तरह जानते श्रीमान के धन इनका जीवन बदल सकता है! पुर्षो को सुख, शान्ती, एश्वर ये सब प्राप्त हो सकता है! और महिलाओं को मिल सकते हैं नए-नए वस्त तरह-तरह के आभूशन जो चाहे वो! व्यापारी जी सही कह रहे है? इनके साथ व्यापार करने में बुरा ही क्या है? एक जोटी सी बात समझ में नारी आपके! अगर किसी को आपके साथ व्यापार करना होता हो तो अभी तक यह आ आ चुको हो तो! श्रीमान, आप अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं! अच्छा होगा कि आप श्रीक रती श्रीक यहां से चले जाए! हाँ हाँ मैं जा रहा हूँ श्रीमान लेकिन ये सब लोग जानते हैं कि जीवन का सुक ठन से होता है! और मैं वही बातने यहां आया हूँ! मुझे क्या पता था कि यहां के सम्रिद्ध राज तरवार के लोग आम कोकुल वासी को सम्रिद्ध होने देना ही नहीं चाहते! देखिए! श्यवकों, सारे सिक्के समेट लो! चलो! यहां किसी को लक्षमी जी का आशिर्वा चाहिए ही नहीं! उखाओ! नाना व्यापारी जी, हम आपके साथ व्यापार करने के लिए तयार हैं! हाँ, हम भी तयार हैं! सुलक्षन है? हाँ, हाँ, व्यापारी जी, हम दोनों भी तयार हैं! हम सबको आपके साथ व्यापार स्विकार हैं! आप इस दूर्द की बातों में मताईए, इसका जाल है जाल ना, जे आउसर है लाओ व्यापारी जी, अगरेम धनरासी इतनी आशानी से नहीं देवी जी आप सब लोग अपना निर्णे बार बार बदल रहे हैं मेरी सिक्कों की पोटली लेने के बाद अगर आपने अपना निर्णे बदल लिया तो ना, ना, हमारा निर्णे आप अटल है व्यापारी जी, अब ना बदलेगो जे मैं कैसे मान दूँ कहीं जी हमारे साथ व्यापार करने से मना ना कर दे पचों भी करके इने विश्वास दिलाना पड़ेगो हमने एक बार कह दिया तो अब हम पीछे ना हटेंगे व्यापारी जी आप जो बोलेगे हम वो करने को तयार है तो फिर लीजिए अपने अराध्य श्री नारायान के नाम की शपत आज से जितना भी दूद दही जी माखन आपके यहाँ उत्पन होगा वो आप सिर्फ मुझे और केवल मुझे ही देंगे मैं श्री नारायान को साक्षी मानकर जे प्रण लेती हूँ कि आज सिल जित्ता भी दूद नहीं मांखन में बनाओंगी, वो केवल आपको ही दूंगी. मैं भी स्री नायन को सक्षी मान कर प्रण लेती हूँ. मैं भी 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 प्रण लेती हूँ. गाउवालों को समझाने के चक्कड में बहुत बड़ी भूल कर दी बेदे बाबा साहिता करो ना लगता है मैया को संदेद हो ग्यों है मैं ना चातो मेरा सत्य सामने आए बाबा यशुदा क्या होगो क्या होगो देखो ना अपने कैसी मधूर-मुणली बजाईया हमारे काना ने अच्य कित्ती बड़ी-बड़ी बाते कर रहा है जै कोई सामानने बात है? बाबा संबालो सामानने बाती तो है यह सोधा जैसे बड़े बड़े रिसी महात्मा के जैसे ज्ञान की बाते करना जै सामानने लग रहो है आपको अब पालक जो देखतो सुनतो है वही तो करतो है अब हमें कित्ती बार बाते करते सुनो है हमने कित्ती बार इसको सिक्सा दी है और अब तो यह सुदा जे बाहर भी जाने लगो है कितने नए-नए व्यक्तियों से मिलतो होगो नई-नई बाते सीखतो होगो है के ना सही कही थी जी आपने बालोकों का विकास घर पे बैठने से ना हो सकता जे देखो आज घर से बाहर निकलते ही कैसे सयाना हो गयो मेरा लल्ला इन सबकी तो मती ही मारी गई है तो मेरे इतने समझदार लल्ला को माखन चोर बनाने पे तुली हुई है सबकी सथ क्यों रे? इतनी सीगर इतनी बड़ी-बड़ी बाते करने लोगो तू? बड़ा भी तो हो रहा हूं मैया हम् अब चल घर चलके मुझे बता और क्या-क्या सीखो है तो ने तू तो बचको काना पर इन गाव वालों का क्या हूँको? मेरा कारिय मा उठ दिखाना था बाबा अब वो कौन सा बार चोर लेगे? नितो उनी पर निर्बर है पहले आपने समझाओ, फिर मैंने समझाओ, अब तो काना ने में प्रवचन दे दियो आसा है अब उनके समझ में आ जाएगी किसी को कच्छू समझ में नायवव उस दूर्थ के सिक्को की खनक ने सबको अंदा और बहरा बना दियो सबने श्री नारायन के नाम का प्रण लेकर उसे वचन दीतियो अब से अपना सारा दूद, दै, बाखन, सब कुछ कि वो लोड की वलूस व्यापारी को ही देखे जीने मया भी नहीं समझा पाई उन्हें तो नारायन भी नहीं समझा सकते है